सब्सक्राइब करें और देखें हर मंडे एक खिला देने वाली हॉरर स्टोरी पहला इकन प्रेस करना ना भूलें दिन भर ग्रैनी गेम खेलता रहता था और किसी की कोई बात नहीं सुनता था उसके पेरेंट्स उससे बहुत परिशान हो चुके थे क्योंकि वो अब पढ़ाई में ध्यान नहीं देता था रहीम की एडिक्शन दिन बदिन भरती जा रही थी एक रात जब रहीम ग्रैनी गेम खेल रहा था तभी अचानक ही उसका फोन बंध हो गया उसने अपना फोन वापस ओन करने की कोशिश की पर कुछ नहीं हुआ रहीम को लगा कि शायद उसके फोन की बैटरी खतम हो गई है तो वो अपनी अलमारी से चार्जर निकालने के लिए उठा तभी उसे लगा कि जैसे उसके कमरे की तरफ कोई आ रहा है उसने दर्वाजा खोल कर देखा तो वहाँ दूर दूर तक कोई नहीं था रहीम ने अपना चार्जर निकाला और फोन को चार्जिंग पर लगा दिया उसने फिर अपना फोन ओन करने की कोशिश की पर उसका फोन फिर भी ओन नहीं हुआ वो फोन ठीक ही कर रहा था कि तभी उसके कमरे का दर्वाजा जटके से खुला और फिर धीरे से अपने आप बंध हो गया रहीम थोड़ा घवराहट में दर्वाजे की तरफ देख रहा था कि तभी दर्वाजे के पास लगे हुए शीशे में उसे एक साया दिखा लाइट ओफ होने की वज़ा से वो साफ साफ नहीं देख पा रहा था लेकिन जब रहीम उस शीशे के पास गया तो उसके पैरो तले जमीन खिसक गई शीशे में उसे एक भूड़ी औरत दिख रही थी जिसकी आँखें पूरी तरह सफेद थी मूँ से हलका सा खून बह रहा था और चेहरे पर एक बहुत ही डरावनी स्माइल थी रहीम तो जैसे तैसे वहाँ जम सक्या वो एक टक लगाए उसी औरत को देखे जा रहा था और तभी उस लगा कि जैसे वो औरत उस उस शीशे से बहार आने की कोशिश कर रही है उसने अपना हाथ रहीम की तरफ बढ़ाया और रहीम को एक बहुत तेज सा खिचाव फील हुआ वो जैसे तैसे भाग कर अपने बिस्तर में घुज गया थोड़ी देर के लिए उसे ऐसा लगा जैसे अब उसके कमरे में कोई नहीं है तो उसने अपने मूँ से चद्दर हटाई पर वो भोड़ी औरत ठीक उसके सामने हवा में जूल रही थी उसने रहीम का गला पकड़ लिया और अपने लंबे नाखूनों से उससे जोर से दबाने लगी रहीम के मूँ से चिलनाने की अवाज भी नहीं निकल पा रही थी बस वो जोर-जोर से अपने हाथ पैर चला रहा था तभी हिम्मत करके रहीम बहुत जोर से चीखा उस अवाज को सुनकर रहीम के पेरेंट्स भागते हुए उसके कमरे में आए और उन्होंने देखा कि वो सोते हुए चिला रहा है उसकी मौम ने उसे नीन से जगाया और उसे बताया कि वो सपना देख रहा था लेकिन उसकी मौम बात करते हुए रुख गई जब उन्होंने देखा कि रहीम के गले पर असली के नाखूनों के निशान थे उस दिन के बाद से रहीम ने हौरर गेम्स खेलना छोड़ दिया आपको क्या लगता है? क्या रहीम सच में कोई सपना देख रहा था? लेकिन फिर वो निशान जो उसके गले पर थे, वो कहां से आये? क्या आपको भी हौरर गेम्स खेलने के बाद बुरे सपने आते हैं? कमेंट्स में जरूर लिखिए और साथ ही देखिए हमें पहली बार ग्रैनी गेम खेलते हुए हमारे नए गेमिंग चैनल खूनी मंडे लाइफ पर और अगर आपको एक कहानी अच्छी लगी तो हमारा चैनल खूनी मंडे सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलेगा